नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है आजे 28 दिसम्बर दिश गडुबार खब्लों क्यों बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार का पहला वाटर स्पोर्ट्स जोन्स सलानियों के लिए तयार प्रकंडस्तर ये खेती बारी क्रिसी क्लेनिक के स्थापना ही तू आवेदन ऐसे ओन्लाइन देखे थाने में दर्ज एफायार के स्थिती सहारा रिफंड पोटल पर आवेदन करने के बाद भी नहीं आया पैसा तो कड़े ये काम केल राहुलने की सच्छन की बडावरी और तोरा धूनी का 13 साल पुराना रिकार्ड अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से ससे जीडी कॉंस्टेबल के 26,000 से ज़ादा पदो के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख नस्दीक स्टाफ सलेक्शन कमिसर ने जीडी कॉंस्टेबल के 26,000 से ज़ादा 26,416 पदो पर भरती निकाली है ऐसे में वे लोग जो उसके लिए आविदन करना चाहते हैं लेकिन अब तक नहीं कर पाए हैं तो बता दे कि आपके पास आविदन करने के लिए जादा समय नहीं बचा है इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारिक 31 दिसंबर 2023 तक ही निर्धारित की गई है वहीं फीस पेमेंट करने के लिए अंतिम तारिक 1 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है ऐसी में आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी ssc.nic.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं इसके लगर सैचने क्योगिता की बात करे तो अभ्यर्थी को किसी मानिता प्राप्त बोर्ड से दसवी पास होना चाहिए और उसकी उम्र 18 से 23 साल तक होनी चाहिए इसे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार चारी के गए नोटिफिकेशन को ज़रूर देख ले बिहार का पहला वाटर स्पोर्ट्स जोन सलानियों के लिए तयार अगर आप कम खर्च में बिहार में ही गोवा का मजा लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है द यार कर दिया गया है मालूमों कि यहां पैड़ा सेलिंग के साथ क्याक जट्सकी मोटर बोर्ड जार्बल बाल जैसे एडवेंचर स्पोर्स का मजा लिया जा सकता है वहें इसके लावे जील को परेटकों के रहने खाने पीने घूमने पार्किंग चेंजिंग रूम कैंटीन आधी तमाम सोधाओं से भी लैस किया गया है आपके जानकारी के लिए बता दे कि यहां पैड़ा सेलिंग के लिए परेटकों को प्रतिव्यक्ती 800 रुपए देने होंगे वहीं साधारा नाव की सेर के लिए प्रतिव्यक्ती 100 रुपए वाटर स्कूटर के लिए 400 रुपए देने होंगे इस बारे में वोटर स्पोर्ट्स जोन का कैप्टन के द्वारा जानकारी देते वे बताया गया कि यहां सुरक्षा का भी ख्याल रखा गया है यहां काम करने वाले सभी कर्मी प्रसक्षत हैं बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे धर्नी दास के बाड़े में धर्नी दास एक रामानंदी संत और भोजपुरी कवी थे जिन्होंने भोजपुरी साहिते के विकास में महत्पुन योगदान दिया है वकायस्त परिवार से थे और बादशा और अरंगजेव के समकाली उनके अन्याईयों को धर्नी दाशी कहा जाता है 1657 इसवी में वह रामानंद के अनुवाई बन गये जो वैसनब धर्म के प्रचारक थे जिन दो घटनाओं के कारण उन्हें सांसारी जीवन छोड़कर भिक्चु बनना पड़ा उनमें से एक उनके पिता की मृत्यू थी और कई मठो की अस्थापना की जहां हर साल उनसे और उनके अनुयाईयों सदानंद और सिवानन से जुरा एक मेला लगता है उन्होंने मांची में एक मठ की भी अस्थापना की उनके धार्मिक विचार मूर्ती पूजा और अंधविश्वास के विरुद थे उन्होंने तीन पर दिखाया जा रहा है उस पर जाना होगा वही आविदन करने की अंतिमतारिक 15 जन्वरी 2024 तक नरधारित की गई है बतादिक इसके तहट सरकार के ओर से वीतिय सहाइता के रूप में स्थापना हेतु कुल अनुमानित लागत 5 लाग रुपे का 40 प्रतीशत और अधिक्तम 2 लाग रुपे की राशी दी जाएगी तिथा लागत की सेश रासी का वहन आविदक द्वारा स्वेम किया जाएगा मालम हो कि सहाइता रासी का भुगतान दो किस्तों में समान रूप से किया जाएगा जिसमें प्रतम किस्त का भुगतान खेती बारी क्रिसी क्लिनिक के संचालन हेतु सेवा प्रदाता द्वारा सभी उपकरन यंत्र के क्रय के बास सहायक निदेशल पौधा सनक्षन के भौति प्राप्त करने वाले आवेदिकों को प्रात्मिक्ताज दी जाएगी पटना से सोंपूर के बीच गंगा नदी पर बनेगा च्छ लेन ब्रिज बिदेदिन बुधवार को देश के प्रधान मंतरी नरीन्द्र मोधी के नर्तितों में हुई काबिनेड की बैठिक में बिहार की राजधानी पटना से सोनपूर के इलाके में आवा गमन को बहतर बनाने की दिशा में बिहार में गंगा नदी पर एक सिक्स लेंड बीच बनाने को काबिनेट की ओर से अपनी मंजूरी दे दी गई है ऐसे में अब गंगा नदी पर पटना के दिग्धा से उत्तर दिशा में सोनपूर को यह प्रस्त कारित किया गया है मालुम हो कि यह एक केबल ब्रिज होगा जिस पर गारियों का परिचारन होगा और पुल के नीचे से गंगा नदी में नाव और जहाज का आगमन होगा गौर्ट लभे के अगले चार साल में बिहार में गंगा नदी पर ठाड़ा पुल हो जाएंगे ऐसे ओनलाइन देखे थाने में दर्ज FIR के स्थती अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिनके द्वारा किसी थाने में FIR दर्ज करवाए गया है और आप उस FIR के स्थती जाना चाहते हैं लेकिन आप यह काम घर बैठे करना चाहते हैं तो यह खबड़ आपके लिए है बता दे कि बिहार सरकार के दोरा सभी कारियों को धीरे धीरे ऑनलाइन किया जा रहा है ताकि लोगों को और भी सुधा मोया कराई जा सके इसी करी में बिहार सरकार के ग्री विभाग के दोरा IPRD विहार के तहत एक पोस्ट शेयर कर यह जानकाली दी गई है कि थाने में दर्ज कराई गई FIR के स्थितिकों ऑनलाइन कैसे देखा जा सकता है इसके लिए आपको कुछ steps follow करने होंगे बता दे कि इसके लिए सबसे पहले आपको इसके बाद आपको स्क्रीन पर देख रहे नागरिक स्थिवाई पर क्लिक करना होगा इसके बाद FIR देखे पर क्लिक करें डिस्ट्रिक्ट और पुलिस स्टेशन का चनाव करें कंप्लेंट नंबर, FIR नंबर, अक्यूस नंबर के माध्यम से सर्च करें और अपने FIR के स्थिदी देख ले लीची के छलके और बीच से बनेगी दवाई राश्ट्रे लीची अनसंधान केंद्र के दौरा लीची के छिलके और बीच से दवा बनाने के लिए शोध का कारी किया जा रहा है बता दे किस कारी को करने के लिए अनसंधान केंद्र के एक विज्यानी अंकित कुमार को IIT खड़कपुर भेजा गया है ताकि वहाँ वो तीन महा तक इस बारे में प्रसक्षन ले सके इस दौरानवे प्रसक्षन में यह जानने की कोशिश करेंगे कि लीची के केमिकल का पता लगा कर कैसे उसे स्टोर किया जाए बीजवा छिलके का प्रसंसकर्ण कैसे किया जाया इस बारे में किंद्र के निदेशक डॉक्टर विकास तास के द्वारा जानकारी देते वे बताया गया कि अगर यह शोध सफल हो जाता है तो लीची की खेती करने वाले किसानों को काफी लाब बलेगा बहिज सोध में सफलता मिलने से लीची के छिलके और बीच से बने दवाई के डिमांड बिहार के साथ साथ देश के अन्य राजियों में भी बढ़ सकती है उन्होंने बताया कि शोध के बाद ही यह पता लगाया जा सकता है कि बीज और छलके में क्या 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 केमिकल है और इनसे कौन-कौन सी दवाई बनाई जा सकती है सभी जिलों में स्थापित होगी सभी यूनियन बिहार सरकार के द्वारा किसानों के हितों के लिए कई योजनाय और कई लावकारी कदम उठाये जाते हैं इसी कड़े में अब बिहार सरकार के दौरा राजी के सभे जिलों में सबजी यूनियन अस्थापित की जाएगी बता देग इस बात की जानकारी सहकारिता मंत्री डॉक्टर सुरंदर यादव के दौरा दी गई है दरसल उने मीडिया से बात करते वे कहा कि बिहार सरकार के दौरा किसानों की बहतरी के लिए राजी के सभे जिलों में सबजी यूनियन के स्थापना की जाएगी जिससे किसानों को सीधा लाब मिलेगा और साथी सबजी का निर्याद दूसरे प्रदीशों में करने में भी सुधा मिलेगी इसके साथ इन्हों यह भी कहा कि सरकार के द्वारा 15 फरवरी तक 45 लाख में ट्रिक टन धान अधिप्राप्ती का लक्षे रखा गया है और इसके लिए लगातार काम किया जा रहा है इसके लावा सभी पैक्सों को वेवसाई गतिवीदियो जैसे पेट्रॉल पंप, गैस एजनसी, एथनॉल, प्लांट, खाद, बीज की दुकान, दवाई की दुकाने खोलने के दिशा में भी कारे हो रहे है पैक्सों में सहकारी बैंक की स्थापना संबधी प्रयास चल रही है सहरा रिफरंड पोर्टल पर आवेदन करने के बाद भी नहीं आया पैसा तो करे ये काम क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिनके द्वारा सहरा को ओपरेटिफ सोसाइटीज में पैसा निवेश किया गया है और 45 दिनों बाद भी सहरा रिफरंड पोर्टल पर आपका पैसा नहीं आया है तो यह खबर आपके लिए हैं अगर आप भी ऐसे ही लोगों में हैं तो आपको दुबारा से उस पोर्टल तरीके से आवेदन करने पर 45 दिनों के अंदर आपको आपके पैसे रिफरंड हो जाएंगे बिहार परटन में आज हम बात करेंगे अगम कुआ के बारे में अगम कुआ भारत के पटना में एक प्राचीन कुआ और पुरातात्विक अस्थल है ऐसा कहा जाता है कि हम मौरे समराथ अशोक के कालका है यहां कार में गोलाकार है उपरी 13 मीटर में इट और शेस 19 मीटर में लकडी के छल्ले हैं अगम कुआ भारतिये पुरातत्व सर्विक्षन द्वारा पहचारे गए एक पुरतात्विक अस्थल के भीतर इस्थित है जिसमें लिकटवर्ती शीतला देवी मंदर भी है जहां श्रक्ती देवता सीतला देवी की पूजा की जाती है इस मंदर के अंदर सब्त मातरी काओं के पेंडो की पूजा की जाती है यह मंदर चेचक और चिकन पॉक्स के इलाज में अपनी आस्था के लिए व्यापक रूप से पूजनिया है कहा जाता है कि स्कुए का इस्तमाल दोशियों को यातना देने के लिए किया जाता था उन्हें आग में फेक दिया जाता था जिससे आग निकलती थी अशोक का सिलालेख क्रमां का आठवी इस कुए का उलेख करती है जिसे अगनी कुए या प्रीतवी पर नर्क के रूप में भी जाना जाता था एक अने लोग प्रीय किवदंती में कहा गया है कि यह वह कुवा था जहां आशोक ने मौरे समराजी का सिहासन प्राप्त करने के लिए अपने बड़े सौतेले भाई के 99 सरफ फेक दिये थे बिहार में आज यहां लग रहा रोजगार मेला अगर आप रोजगार की तलाश में है तो या खबर आपके लिए है बता दे कि आज या निकी 28 दिसंबर को दर्भंगा में रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है इस बारे में विस्तरत रूप से और दोईग प्रसक्षन संस्थान दर्भंगा के प्राचारे आरके ठाकुर के द्वारा जानकारी देते वे बताया गया कि आज आयोज़ित होने वाला या रोजगार मेला महिला और दो एक प्रसक्षन संस्थान दर्भंगा परिसर में सुबह 10 बजे से लगने वाला है वहिन उमिद्वारों की आयू अठाल से 24 साल के बीच होनी चाहिए उन्होंने कहा कि उमिद्वारों का चेन इंटर्व्यू और लिखित परच्छा के आधार पर होगा बहुत धर्म का कालचक्र पूजा 29 से सुरू तरस भाशा में होगा प्रसारित 29 से भगवान बुद्व की नगडी बोद गया कि एतिहासे कालचक्र मैदान में बहुत धर्म गुरू दलाई लामा के दोरा पूरे विश्व को सांती का शंदेज दिया जाएगा बता दे कि दलाई लामा लगातार तीन दिनों तक टीचिन कारिक्रम आयोजित करेंगे जिसके लिए इकालचक्र मैदान में तयारियां पूरी कर ली गई है स्टेचिन कारिक्रम में 60,000 बहुत श्रधालूं के शामिल होने की संभावना जताई गई है वहिस कारिक्रम को दसते अधिक भाषाओं में प्रसालित किया जाना है पतादे इकाल चक्र मैदान में पूजा पंडाल में प्रवेश के लिए 14 द्वार बनाएं गये हैं जन्वरी में स्टेनोग्राफर भरती की कौशल परिक्षा बहार में जन्वरी में 1207 पदों केलिये स्टेनोग्राफर भरती कौशल परिक्षा आयोजित की जाने वाली है जिसमें grade C और grade D की परिक्षा होगी इसके लिए अडमिकार जारी कर दिया गया है आपके जानकारी के लिए बता दे कि परिक्षा दो पालियों में आयोजित होने वाली है जिसमें से पहली पाली की परिक्षा की शुरुवात 11-28 बज़े से होगी तो वही दूसरी पाली की परिक्षा दो पहर डेर बज़े से होग इस परिक्षा के लिए बिहार के साथ ही यूपी में भी दस परिक्षा केंदर बनाएगे हैं बिहार की बात करें तो यहां राधधानी पटना में दो केंदर और पूर्णिया जिले में एक परिक्षा केंदर बनाएगे हैं वहीं राजी के बाहर लखनव, बड़ेली और कानपुर में परिक्षा का आयोजन किया जाएगा अस परिक्षा में कुल 5,895 परिक्षारती भाग लेंगे जाने क्यों रूपय के अंदर लगा होता है एक धागा आपने गौर किया होगा कि रूपया करेंसी वाले नोटों के बीच एक धागा लगा होता है लेकिन क्या आपको इसके पीछे का कारण पता है कि आखिर ये धागा क्यों लगाया गया है बता दे कि यह खास तरीके का धागा होता है जो की खास तरीके से बनता है और इसकी मदस से असली नकली नोट की पहचान की जाती है बता दे कि अगर आप गौर से देखेंगे तो पांसो और दो हजार रुपे के नोटों के अंदर जो चमकीला मिटैलिक धागा होता है उसमें कुछ कोड भी उब्रा हुआ होता है इसका अस्तमाद सुरक्षा के मानकों को देखते वे किया जाता है इसका आइडिया 1849 में इंग इंग्लैंड ने 1948 में किया था वह 1990 में कई देशों की सरकारों से जोड़े केंदरी बैंकों के द्वारा नोट में सुरक्षा कोड के तौर पर प्लास्टिक थ्रिट का इस्तमाल शुड़ हुआ भारत में हाला कि करेंसी नोटों पर मिटैलिक स्ट्रिप का इस्तमाल काफी द पटना गया डोभी फोरलेन का इस दन होगा लोकारपन दो घंटे में सफर होगी पूरी पांच जनवरी दो हजार चौबस को केंदरे सरक पड़ेवान मंतरी के द्वारा पटना गया डोभी फोरलेन सरक का लोकारपन किया जाएगा बता दे किस फोरलेन सरक का निर्मान कारे पूरा हो चुका है वहीं सरक के बनने से पटना गया और डोभी की यात्रा करने वाले लोगों को सफर पूरा करने में 4-5 घंटे के बजाए मातर 2-3 घंटे लगेंगे जिसमें से पटना से गया पहुंचने के लिए 2 घंटे और पटना से डोभी पहुंचने के लिए 3 घंटे लगें गया आपके जानकारी के लिए बता दे कि सारे 5000 करों रुपए से तयार होने वाले सरक अनिर्मान कारे वर्ष 2010 में शिड़ हुआ था लेकिन अब यह जाकर तयार हुआ है और इस पर अब करीब 20,000 करों रुपए खर्च हो चुके हैं बता दे कि सरक से 9 बाइपास को जोड़ा गया है स्फोरलें सरक के निर्मान कारे में तेजी तबाई जब इस पर पटना उचने आयाले के द्वारा संग्यान लिया गया वही 2020 में पटना हाई कोर्ट के नर्देश पर नई कम्पनी को सौपा गया था और तब इसका निर्मान का इतना ही नहीं नए साल के शिर्वाद भी कडाके की ठंड के साथ होने की संभावना है दिसंबर का महीना बीतने में अब मातर कुस दिन शेष रह गये हैं फिर भी लोगों को भीशन ठंड का हैसास नहीं होड़ा दीज दिसंबर तक मौसम के तापमान में उता चड़ाव जा संभावना है दो जनवरी के बाद दिन के तापमान में कमी आने की भी संभावना है सुरान कुस दिनों तक कोड़ा भी छायास रह सकता है मौसम विवाक के नुसार पश्मे विचोप के कारण बिहार का नीचला वायो मंडल पुडवी हवा के संपर्क में रहेगा इसके चलत स्थानिय मौसम में उतार चड़ाव देखने को मिल सकता है बिहार राज्यपाल ने किंग महिंदर की प्रतीमा का किया अनावण या काफी सरानिय कदम है शहर छेत्र में तो बहुत लोगों को काम करते वे देखा है लेकिन ज़स्तर से ग्रामीन छेत्र में जीतना बढ़िया विद्याले की स्थापना की गई है जिसमें सभी तरह की सुधा और सक्षा दी जा रही है इस महापुरुष को कोटी कोटी नमन कर परता है उन्होंने कहा कि स्क्षा का विकास चरोड़ी है स्क्षा से समाज और समाज से देश बंता है जब तक समाज विक्सत नहीं होगा तब तक राज्य और देश विकास नहीं करेगा प्री-PSD के लिए अब होगी सिर्फ एक प्रवेस परिच्छा बहर सिरकार के सक्षा विभाग के दौरा राजी के सभी विश्य विद्यालियों में प्री-PSD में नामांकन के लिए एक ही परिच्छा लेने की तयारी के लिए प्रस्ताव तयार कर लिया गया है ऐसे में अब इस प्रस्ताव को समिक्छा के बाद राजभवन को भेज दिया जाएगा मालूम हो कि अगर यह विवस्था लागू हो जाती है तो छात्रों को अलग-अलग विश्य विद्याले में प्री-PSD के लिए टेस्ट नहीं देना पड़ेगा विश्य विसे इसमें सीट की उपलगता एवं आरक्षन के रोस्टर के हिसाब से एक ही पड़क्चा के माध्यम से उनका नमांकन हो सकेगा इसे छात्रों को भी राहत मिलेगी और साथ उन्हें आर्थिक नुकसान भी कम उठाना पड़ेगा वह इसके लावा राजी में नेट यानी की नेशनल इलिजबिलिटी टेस्ट के साथ साथ बिट यानी की बिहार इलिजबिलिटी टेस्ट से भी सहायक प्रोफेसर की नुकती होगी इसके लिए विभाग के द्वारा सहायक प्रोफेसर की अहरता के लिए UGC net की तरज़ पर बेट शुरू करने का भी फैसला लिया गया है महागरबंधन में तूट की अटकलों पर विजय चौधरी का बयान JNU के दिगर्ष नेता और मंत्री विजय चौधरी के द्वारा महागडबंधन में तूट की अटकलों के बीच अपना बयान दिया गया है द्रसल जब मीडिया के द्वारा उनसे पूछा गया कि महागडबंधन में सब ठीक चल रहा है इस पर उन्होंने जवाब देते वे कहा कि अभी तक तो हम लोगों की समसे कोई confusion ही नहीं है यह सब तो काल आप लोग ही चला रहे हैं पता नहीं आप लोगों को कहा से इसकी सूशना मिलती है आप लोग इससे भी अधिक कोशिश कीजेगा तब भी महागडबंधन इंटक्टन रहेगा कोई तूट नहीं होने जा रहा आपकी जानकारी क्ले बता दे कि इन दिनों राजनतिक गरि 29 दिसंबर को बिहार के राजधानी पटना मिलस्थद भाजपा प्रदीश काड़याले में बीजपी के द्वारा मिलन समारों का आयोजन किया जाने वाला है जिसमें पार्टी के बड़े निताओं की मौझूदगी में जेडियू के पुर्व महासची प्रगती मेहता प्रदीश सद्यक्ष उमेश कुश्वाह के द्वारा लेटर जारी कर कहा गया था कि पार्टी लाइन के खिलाब बयान देने की कारण प्रगती मेहता को 6 साल के रिजद्यू से बाहर किया जाता है दरसल प्रगती मेहता के द्वारा लगतार जातिये गन्ना को लेकर सवाल उ विधान पारसदों के प्रतिनिधी मंडल पठना के एक अन्य मार गस्तत पहुंचे जहां उन्होंने CM नितीश को बिहार के नियोजिस सक्षकों को राजी कर्मी का दर्जा दिये जाने पर बधाई दी वहें दुरान विधान पारसदों के द्वारा कहा गया कि जद्यू और मु मुख्यमंत्री के द्वारा हिस द्वारा सभी विधान पारसदों के साथ फोटो भी किचवाए गई केल राहूल ने की सचिन की बडावरी और 12 धोनी का 13 साल पुरान रिकॉर्ड साउथ अफरिका के साथ खेले गए बॉक्सिंग डेट टेस्ट में केल राहूल के द्वारा 133 गेंदों का सामना करते वे 101 रन की पारी खेलते वे कई रिकॉर्ड अपने नाम किये गए बता दे कि केल राहूल साउथ अफरिका के समयदान पर दो शुतक लगाने वाले पहले विजिटिंग बल्लेबाज बन गए है इसके साथ ही केल राहूल भारतियेक विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर एशिया से बाहर शुतक लगाने वाली एलिट लिस्ट में शामिल हो गए है इसके साथ उन्होंने क्रिकर के भगवान कहे जाने वाले सचिन तर्दुलकर की एक मामले में बड़ाबरी कर दी है और साथी पुर्व भारतियेक अप्तार एवस धोनी के भी एक रिकॉर्ड को ध्वस्त कर लिया है ये उनके टेस्ट करियर का आठवा शुतक रहा वहीं केल राहूल विजय मांजरेकर के बाद विकेट कीपर के साथ विकेट कीपर के रूप में खिरते वे टेस्ट शुतक बनाने वाले दूसरे भारतिये बन गए है भारत के तिहास में आज की तारीक है कहीं कार्णों सदर्च ना तीसवा स्तक्जर कर महान बल्लेबाज सर डॉन ब्रैडमैन का रिकॉर्ड तो रहा था राजीव कांधी के नर्तितु में 1984 में कॉंग्रस को लोकसभा चनाव में जीत मिली भारतिय डाक विभाग दोरा 2000 में वीर्ता पुरुसकार विजिताओं के सम्मान में 5 डाक टिक्टो का जन 1927 में हुआ भारतिय राजनेता अरुन जेटली का जन 1952 में हुआ वरामायन प्रवक्ता आचारे पंडित पुनित दुवेदी का जन 1991 में हुआ बहुमुखी प्रतिभा के धनी समाजी क्रांती के अग्रदूत था चतिसगर राजीबे जन जागरन करता सुन्दर ला शिर्मा का 1914 में निधन हुआ प्रसिदर राजनेतंग्य तथा राजिस्थान के प्रतह मुख्य मंत्री हीरा लाज शास्त्री का 1974 में निधन हुआ हिंदी कभी सुमित्रा नंदन पंद का samples में निधन हुआ जिक दिन को केंद्री आरक्षी पुलिस दिवस के रूप में भी मन चानमंत्री नरंदर मोधी द्वारा सभी भारती यूजर्स को 249 रुपे का 28 दनवाला रिचार्ज फ्री में दिया जा रहा है पी आई बी ने अपने ट्वीट में आगे लेखा है कि हदावा फरजी है भारत सरकार द्वारा या फ्री रिचार्ज योजना नहीं चलाई जा रह है दरसल कंपनी वेब यूजर्स को स्टेटर्स सेयर करने का ऑप्शन देने वाली है ताकि आप बिना फोन खोले भी लैप्टॉप या डेक्स्टॉप से काम की चीजों को पोस्ट कर पाए वार्टस आपको टेक्स्ट और मीडिया दोनों का ऑप्शन देगी फिलहाल ये आने वाले समय में इसमें भी ये फीचर दे इस अबडेट की जानकारी वार्टस आप के डेवलप्मेंट पर नज़र बनाए रखने वाली वेबसाइट डबलूए बीटा एंफो ने शेयर की है अगर आप भी वार्टस आप के तमाब नए फीचर सबसे पहले पाना चाहते ह है हम प्रति दिन आपसे पांच ऐसे जरुड़ी सवार और उससे जुरे जवाब बताएंगे जो की बीपीसी बिहार पुलिस दरोगा समय अससे जैसे अने प्रतियोगी परच्छा में काम आएंगे सवाल इतिहास बिहार स्पेशल विज्ञान करेंट अफेर्स और भोगोल स पूछे कहें पांचो सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कॉमेंन करके जरूर बताएं हमारा पहला सवाल है पावापुरी किस धर्म से संबंद स्थल है ऑप्शने जैन धर्म ऑप्शनी शैब धर्म ऑप्शनी वैश्णम धर्म इसका सही उत्तर है ओप्शने जयान धर्म अगला सवाल प्राचीन पाटले पुत्र के खंडर के रूप में प्रसिद कुम्हार बिहार में किस जले में सत है? ओप्शने पटना में, ओप्शन भी आडा में, ओप्शन सी गया में, ओप्शनी मुंगेर में? इसका सही उत्तर है ओप्शने पटना में? आप्शने लखनाव उत्तर प्रदेश, आप्शन B मॉंबाई, आप्शन C नई दिल्ली, आप्शन D करनाटक इसका सही उत्तर है आप्शने लखनाव उत्तर प्रदेश अगला सवाल केंद्रे कैबिरेट ने किस देश में हाली में भारत के महावानिजिय तुतावास खोलने को मंजूरी दी है औप्शनी ऑस्ट्रेलिया, औप्शनी ब्राजील, औप्शनी चीन, औप्शनी निउजिलांड इसका सही उतर है औप्शनी निउजिलांड इसके साथ ही बरते हैं अचके सवाल क्यों राज का सवाल है आपके छितर के किस परेट नस्थल पर आने वाले परेटकों की संख्या सबसे अधिक होती है अपना जवाब हमें हमारी कॉमेंट सेक्षन में लिखकर जरूरू बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी निउज और साथ ही